ब्रिटेन की रॉयल फैमिली से बिलोंग करने वाली queen Elizabeth II से आप सब तो वाकिफ़ होंगे, लेकिन हाल फिलहाल में ब्रिटेन की निजी न्यूज़ एजेंसी द्वारा रानी से जुड़ी एक बात सामने आई है। रानी जहां भी जाती हैं हर वक्त अपना हैंडबैग अपने साथ ले जाती हैं और ये उनको अपने staff से गुप्त संदेश देने में मदद करता है। कहा यह जा रहा है कि रानी जब भी किसी गेस्ट से बात करती हैं और अपने हैंडबैग को लेफ़्ट हाथ से राइट में लेती हैं तो वो उसी वक्त वहीं पर बातचीत रोकना चाहती हैं और अगर वो अपने बैग टेबल पर रखती हैं यानी वो अब पाँच मिनट के अंदर अंदर उस जगह से निकलना चाहती हैं। और अगर वो अपना बैग ज़मीन पर रखती हैं यानी कि अब उन्हें बातचीत में मज़ा नहीं आ रहा है और वो इसी वक्त बातचीत बंद करना चाहती हैं। और यहाँ तक कि कभी-कभी रानी को अगर किसी वार्तालाप के बीच में तुरंत जाना हो तो वो अपनी वेडिंग रिंग को ट्विस्ट करके भी अपने staff को सिग्नल देती हैं। हम आप आज तक यही सुनते पढ़ते आए हैं कि Sahara duniya ka sabse bada registaan है, पर क्या ये पूरी तरह सच है? Sahara registaan उत्तरी अफ्रीका के बड़े हिस्से में फैला हुआ है। Sahara बहुत गर्म registaan है। यहाँ का अधिकतम तापमान अट्ठावन डिग्री सेल्सियस तक चले जाता है और इसका एक चौथाई हिस्सा ग्रेवल है यानी पथरीला है, जबकि बाकी हिस्सा रेतीला है। अगर बात की जाए दुनिया के सबसे बड़े रेगिस्तानों की तो उसमें पोलर डेजर्ट यानी ध्रुवीय registaan सबसे शीर्ष स्थान पर आएंगे। अंटार्कटिक पोलर डेजर्ट दुनिया का सबसे बड़ा registaan है क्योंकि उसका क्षेत्रफल पाँच दशमलव पाँच मिलियन स्क्वायर मील है, जबकि दूसरे नंबर पर आर्कटिक का पोलर डेजर्ट है जो कि पाँच दशमलव दो नौ मिलियन स्क्वायर मील है, और जबकि Sahara registaan इस पायदान पर तीसरे में आता है कि उसका क्षेत्रफल तीन दशमलव तीन दो मिलियन स्क्वायर मील है। अंटार्कटिक डेजर्ट दुनिया का सबसे ठंडा registaan है। इसमें न्यूनतम तापमान माइनस नवासी दशमलव दो डिग्री सेल्सियस नापा गया है। क्या आपको पता है कि बच्चों के पैदा होने से लेकर उनके एक महीने के होने तक उन्हें सिर्फ ब्लैक और वाइट नज़र आता है? ये इसलिए होता है क्योंकि बेबीज़ का ब्रेन अंडर डेवलप होता है और डेवलप हो रहा होता है। हमारी आंखों के रेटिना में कोन्स नामक सेल होते हैं जो हमें अलग-अलग रंग देखने में मदद करते हैं और बेबीज़ में इस सेल के पूरी तरह डेवलप होने में करीबन चार से पाँच महीने लग जाते हैं। और fact ये है कि बच्चों को एक महीने तक ब्लैक, वाइट और ग्रे नज़र आता है, जबकि दूसरे महीने तक रेड और ग्रीन को पहचान पाते हैं और उसके कुछ हफ्तों बाद तक ब्लू और ग्रीन में डिफरेंस कर पाते हैं और आखिर में पाँच से छः महीने तक वो रेनबो के सारे कलर पहचान लेते हैं। क्या आपने कभी किसी घोड़े और उस पर बैठे किसी वॉरियर का statue देखा है? अगर statue में घोड़े के दोनों पैर हवा में हो तो इसका मतलब क्या है? और अगर घोड़े के एक पैर ज़मीन पर हो तो इसका मतलब क्या है? या फिर घोड़े के दोनों पैर ज़मीन पर हो तो इसका मतलब क्या है? असल में अगर घोड़े के दोनों पैर ऊपर हैं मतलब उस पर बैठे वॉरियर की मृत्यु युद्ध के दौरान हुई है, और अगर एक पैर हवा में हो तो इसका मतलब उसकी मृत्यु युद्ध में लगी चोटों के कारण हुई है, और अगर दोनों पैर ही नीचे हों तो इसका मतलब कि उस वीर की मृत्यु प्राकृतिक थी। आप ये सुनकर चौंक उठेंगे कि दुनिया का सबसे बड़ा देश रूस अपने क्षेत्रफल के मामले में प्लूटो को भी पीछे छोड़ चुका है।
रशिया का क्षेत्रफल प्लूटो के क्षेत्रफल से कई गुना ज़्यादा है। अब चलते हैं अपने शो के सबसे फेवरेट सेगमेंट पर, जिसका नाम है झिंगाट fact, जहां पर आपको ऐसे fact जानने को मिलेंगे कि आप अपना सर पकड़कर बैठ जाएंगे। तो कमज़ोर दिल वाले ये fact वीडियो आगे ना देखें। क्या आपको पता है कि आपके सिलेंडर की एक्सपायरी डेट कहाँ लिखी रहती है? ध्यान से उस सर्कल के अंदर देखिए, वहाँ पर आपको ए से डी तक अल्फ़ाबेट और उसके बगल में नंबर दिखेंगे। अल्फ़ाबेट मंथ बताता है और नंबर साल। ए बताता है मार्च को, बी बताता है जून को, सी बताता है सितंबर को और डी बताता है दिसंबर को। अगर आपके पास पैसे नहीं हैं और आप विदेश जाकर पढ़ना चाहते हैं तो आप Norway जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ हर एक फॉरेनर के लिए एकदम फ्री है। अपनी पॉकेट से 2000 का नोट निकालें और उसमें बने बबल्स को गिनेंगे तो आपको अलग-अलग रीजन पर 9, 11 और 16 बबल्स मिलेंगे, जो कि दर्शाते हैं 9 नवंबर 2016 की तिथि को, जो कि डेट है देश के पहले 2000 नोट की जारी होने की। दिन में खूबसूरत ताज रात को अंधेरे में रहता है। बहुत बार गवर्नमेंट ने ताज के गार्डन में लाइट लगाने की कोशिश की है, पर बार-बार वो असफल रहे, क्योंकि लाइट हर बार टूट जाती है। आइसलैंड ही एकमात्र कंट्री है जहां पर आपको मच्छर, स्नेक्स या फिर कोई रेप्टाइल नहीं मिलेंगे। बरमूदा ट्रायंगल की मिस्ट्री तो आप सब जानते होंगे, पर क्या आपको उसका साइंटिफिक रीज़न पता है? साइंटिस्ट ने सैटेलाइट इमेजेस से ये पता लगाया है कि वहाँ पर हेक्सागोनल क्लाउड बनते हैं जो कि एयर बॉम्ब का काम करते हैं, जिस कारण एयर ब्लास्ट होती है और स्ट्रॉन्ग विंड क्रिएट होती है, जो किसी भी शिप, एयरप्लेन को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय करने के लिए काफ़ी। अब ये देखिए, दिल्ली के आयरन पिलर और पेरिस के एफिल टावर में डिफरेंस। इससे पता चलता है कि एंशिएंट आर्किटेक्चर मॉडर्न आर्किटेक्चर से कितना ज़्यादा एडवांस था। क्या आपको पता है कि बनानास स्ट्रेट क्यों डेवलप नहीं होते हैं? बनानास के ग्रोथ में तीन स्टेजेस होते हैं। सबसे शुरुआती दौर में वो बाकी फलों की तरह ग्राउंड की तरफ एकदम स्ट्रेट डेवलप होते हैं और जबकि दूसरे स्टेजेस से आने तक उन्हें सनलाइट की ज़्यादा ज़रूरत होने के कारण वो ग्राउंड की तरफ ना डेवलप होकर सनलाइट की तरफ रुख करते हैं और इस तरह वो धीरे-धीरे कर्व शेप लेने लगते हैं। इस फिनोमेना को नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म भी कहते हैं, यानी ग्रेविटी की उल्टी डायरेक्शन में मूव करना। ये जो मूविंग व्हीलचेयर आप देख रहे हैं, इसका इन्वेंशन और पहली बार use the great Charles Darwin ने किया था, और वो भी अपने ऑफिस में ईजिली मूव करने के लिए। अगर आपको ये फैक्ट्स अच्छे लगे हों तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने जानने वालों में इसे शेयर कर दीजिए।